Father Of Green Revolution अर्थात भारत में हरित क्रांति एवं कृषि वैज्ञानिक MS SWAMINATHAN का अंठानवे वर्ष की उम्र में चेन्नई में निधन हो गया है। इन्होंने धान की अधिक पैदावार वाली किस्मों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जिससे कम आय वाले किसानों को ज़्यादा धान पैदा करने में मदद मिली। Father Of Green Revolution कहे जाने वाले MS SWAMINATHAN का जन्म 7 अगस्त 1925 को हुआ था तथा इनकी मृत्यु 28 सितंबर 2023 को हुई। इन्हें कई अवार्ड्स मिले हुए हैं, जैसे पद्मश्री अवार्ड उन्नीस सौ सड़सठ में, रेमन मैग्सेसे अवार्ड 1971 में, पद्म भूषण अवार्ड 1972 में, वर्ल्ड फूड प्राइज उन्नीस सौ सतासी में तथा पद्म विभूषण उन्नीस सौ नवासी में इन्हें मिला था। MS SWAMINATHAN department of agriculture के वैज्ञानिक थे। उन्होंने 1972 से लेकर उन्नीस सौ उन्यासी तक Indian Council of Agriculture Research के अध्यक्ष के तौर पर काम किया। कृषि क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए ही भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण से नवाजा था। स्वामीनाथन की गिनती भारत के महान कृषि वैज्ञानिकों के तौर पर होती है, जिन्होंने धान की ऐसी किस्म को तैयार किया जिसने भारत के कम आय वाले किसानों को ज़्यादा धन धान पैदा करने के काबिल बनाया। ऐसी ही जानकारी पाने के लिए जुड़े रहिए छायांशदीप के साथ। धन्यवाद।